Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, जैसे ही यूट्यूब पर शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन शुरू हुआ है तो काफ़ी सारे शॉर्ट्स क्रिएटर्स के मन में एक सवाल है कि मैं 90 दिन के अंदर, पिछले जो 90 दिन हैं उसके अंदर 10 मिलियन व्यूज़ का क्राइटेरिया कैसे पूरा करूंगा। 10 मिलियन व्यूज़ तो बहुत ज़्यादा होते हैं, अब मेरा चैनल कैसे मोनेटाइज होगा, कैसे मैं अपने शॉर्ट चैनल से अर्निंग कर पाऊँगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको चार ऐसी टिप्स देने वाला हूँ जिसको अगर आप अपनी वीडियोज़ में यूज़ करेंगे तो आपके चैनल पर जो 10 मिलियन वाला क्राइटेरिया है 90 दिन के अंदर, वो आप बहुत जल्दी पूरा कर लेंगे। आपको 90 दिन भी नहीं लगेंगे, आप उससे पहले ही अपने शॉर्ट्स वीडियो पे 10 मिलियन वाला क्राइटेरिया पूरा कर लेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वो चार टिप्स बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अगर आप एक शॉर्ट्स क्रिएटर हैं, शॉर्ट वीडियो बनाते हैं, तो आपकी जो शॉर्ट वीडियो है वो यूनिक होनी चाहिए, क्रिएटिव होनी चाहिए, मतलब कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग होना चाहिए जिसे ऑडियंस देखने को मजबूर हो जाए। ऐसे टॉपिक्स को चुन के आपको अपनी शॉर्ट वीडियो बनानी है। अब मैं आपको चारों टिप्स बताता हूँ एक एक करके। तो सबसे पहली टिप है वो है आपको अपनी शॉर्ट वीडियो में एक अच्छा थंबनेल लगाना चाहिए। आपको पता ही है कि शॉर्ट का जो अपडेट आया था उसमें आप अपनी शॉर्ट वीडियो में से अब किसी भी पार्ट को लेके उसको थंबनेल पे लगा सकते हैं। तो मान लीजिए अगर आपने अपनी शॉर्ट वीडियो में कुछ ऐसा दिखाया है, कोई ऐसा पॉइंट है, कोई ऐसा टाइम है जहाँ पे आपकी शॉर्ट वीडियो का जो थंबनेल है वो आपको लगता है कि ये ऑडियंस को अट्रैक्ट करेगा, तो आप उसे सिलेक्ट करके वहाँ से थंबनेल बना सकते हैं। या फिर आप अपनी वीडियो में जो शॉर्ट वीडियो बनाते हैं उसके अंदर कोई अलग से थंबनेल बना के उसमें 2-4 सेकंड का ऐड कर सकते हैं अपनी वीडियो के अंदर और उसे सिलेक्ट करके उसे थंबनेल बना सकते हैं। क्योंकि थंबनेल अच्छा लगाने से क्या होगा कि आपकी जो शॉर्ट वीडियो है उसके ऊपर ज़्यादा क्लिक्स आएंगे, ज़्यादा क्लिक्स आएंगे तो आपको ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे, आपका ऑडियंस रिटेंशन भी बढ़ेगा, ज़्यादा ऑडियंस आपकी वीडियो को देखेगी और आपकी वीडियो जल्दी वायरल भी हो जाएगी, उसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो आपको अपनी शॉर्ट वीडियो में एक अच्छा थंबनेल लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सबसे पहली टिप है मेरी। उसके बाद है दूसरी टिप की बात करते हैं। इस टिप का नाम है कॉल टू एक्शन। अब इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपने कोई शॉर्ट वीडियो बनाई और आपने यूट्यूब पर देखी भी होंगी काफ़ी सारी शॉर्ट वीडियो जिसमें बीच बीच में एक बोलते हैं कि आप इंडिया से हो तो लाइक कर दो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट कर दो, लाइक कर दो, अगर नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दो। इस तरीके से आपको भी अपनी शॉर्ट वीडियो में कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा बोलना है कि अगर आपको वीडियो मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ मुझे लाइक करें, या आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो इस पर कमेंट करें नीचे। कुछ इस तरीके का आपको भी अपनी वीडियो में ज़रूर बोलना है जिससे ऑडियंस आपकी तरफ अट्रैक्ट हो, आपके जो कंटेंट है उसके साथ इंगेज हो, उसके साथ जुड़े, जिससे आपकी वीडियो के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएँ और आपकी वीडियो जल्दी से जल्दी वायरल हो सके।
अब बात करते हैं तीसरी टिप के बारे में। तो तीसरी टिप है, मान लीजिए आप एक शॉर्ट वीडियो बनाते हैं, मान लीजिए आप 10 से 15 सेकंड की बनाते हैं या फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा उनसठ सेकंड, ठीक है, इतनी तक की वीडियो बनाते हैं, चाहे थोड़ी सी लॉन्ग बनाएं या शॉर्ट बनाएं, आपको अपनी वीडियो के अंदर जो भी आप वीडियो बनाते हैं शॉर्ट की, चाहे 60 सेकंड से कम तक की हो या फिर आपकी 10 सेकंड से कम तक की हो, उसमें आपको शुरू में कुछ ऐसा दिखाना है जिससे ऑडियंस आपके कंटेंट को देखने के लिए, आपकी वीडियो को देखने के लिए मजबूर हो जाए। मतलब वो आपके वीडियो के साथ चिपकी रहे कि इस वीडियो में आगे क्या होगा। इस तरीके का कुछ इंटरेस्टिंग उसमें आपको रखना है, कुछ ऐसा सस्पेंस रखना है, कुछ ऐसा क्रिएटिव उसमें रखना है जिससे ऑडियंस आपकी वीडियो को देखने के लिए मजबूर हो जाए। और जब वो आपकी वीडियो को पूरा देखेगी तो उससे आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगा, आपके व्यूज़ उस पर अच्छे खासे आएंगे और आपकी वीडियो वायरल भी होगी और आपके 10 मिलियन व्यूज़ बहुत जल्दी पूरे हो जाएंगे। अब बात करते हैं लास्ट और सबसे बेस्ट टिप जो है वो है फोर्थ टिप के बारे में, और वो है आपकी कंसिस्टेंसी। मतलब आपको अपनी शॉर्ट वीडियो रेगुलर अपलोड करनी है। मान लीजिए आप एक दिन छोड़ के वीडियो अपलोड करते हैं शॉर्ट की, तो आपको उसी रेगुलर इंटरवल में अपनी वीडियो अपलोड करनी है। और मान लीजिए अगर आप रोज़ अपलोड करते हैं तो आपको डेली करनी है। आपको ऐसा नहीं करना कि मान लीजिए आपने एक वीडियो आज कर दी और उसके बाद दस दिन बाद कर रहे हैं, फिर पंद्रह दिन बाद कर रहे हैं, महीने बाद कर रहे हैं, ऐसे इरेगुलर नहीं रहना। जितने ज़्यादा आप कंसिस्टेंट रहेंगे उतना ज़्यादा लोग आपके कॉन्टेंट को देखेंगे, उतने ज़्यादा लोगों तक यूट्यूब आपकी शॉर्ट वीडियोज़ को पहुँचाएगा। क्योंकि डेली कंटेंट डालेंगे तो डेली वो ब्राउज फीचर में, सर्च में, यूट्यूब रिकमेंडेशन में भेजेगा। तो आज से आपकी ऑडियंस हो सकता है आपके कंटेंट्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े और आपकी वीडियो जो है वो वायरल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो मैंने आपको ये चारों टिप बता दी हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.